हेलो फ्रेंड्स, आपका नए वीडियो में स्वागत है फिर से। एंड आज बात करेंगे Salary की, या Salary ना कह के अगर मैं फार्मा की भाषा में बात करूं तो कहते हैं टोटल इनकम की, क्योंकि Salary फार्मा की अगर मैं स्पेशली बात करूं तो यहाँ पे सिर्फ Salary में नहीं मिलती, Salary के अलावा भी और बहुत सारे तरीके हैं जहाँ से आप फार्मा के अंदर अर्निंग कर सकते हैं। तो जो लोग फार्मा प्रोफेशन में आना चाहते हैं उनका काफ़ी इंटरेस्ट रहता है कितनी Salary मिलती है, कैसे अर्निंग होती है, इसको लेकर के माइंड में बहुत सारे एजम्पशंस चलते रहते हैं। चलिए उन्हीं एजम्पशन को क्लियर करने के लिए आज मैंने एक छोटा सा वीडियो मैंने कहा प्लान करके चलिए Freshers के लिए बता बनाते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए जानते हैं क्या क्या इनकम और कैसे कैसे इनकम होती है फार्मा के अंदर। मीन्स जब आप किसी कंपनी को as a medical representative join करते हैं, देखिए फार्मा के अंदर एज ए Medical Representative अगर आप PharmaCompany को ज्वाइन करेंगे तो उसमें कई प्रकार से इनकम आती है। फर्स्ट तो फ्रेंड होती है जो फिक्स्ड होता है, वो उसको बोलते हैं हम Salary. मीन्स एवरी मंथ आपकी Salary आएगी जो कि फिक्स्ड होगा, इंटरव्यू के टाइम पे आपको बता दिया जाता है, उसको आप निगोशिएट कर सकते हैं। जिस निगोशिएशन में जो भी आपको पैकेज ऑफर होता है उस पैकेज में आपको एवरी मंथ आपको Salary आती है। उस Salary में से आपका पीएफ का मीन्स पीएफ आपका कटता है, पीएफ काट के तब आता है। पीएफ पीएफ डिपार्टमेंट में जाता है। जब भी आप कंपनी छोड़ते हैं तो अपने पीएफ को आप विड्रॉल कर सकते हैं। वो आपके बेसिक Salary का जो भी बेसिक अमाउंट होता है उसका 12% कटता है, वो कंपनी का 12% कंट्रीब्यूशन होता है, साथ ही साथ 12% आपके आपके साइड से मीन्स कंट्रीब्यूशन होता है जो कि पीएफ ऑफिस में जमा होता है और उसको ऑनलाइन आप ट्रैक भी कर सकते हैं फ्रेंड। तो ये होता है फिक्स Salary जो आपको एवरी मंथ मिलती मिलती है, जिसको बोलते हैं हम Salary. इस Salary के अलावा जो दूसरा पार्ट आपको एवरी मंथ मिलता है वो होता है आपका एक्सपेंस। मीन्स डेली जो आप रूटीन वर्किंग करते हैं, आपका टीए है, आपका डीए है, आपका आउट स्टेशन चार्जेज है, आपके स्टेशनरी चार्जेज है, आपके मोबाइल जो यूज करते हैं उसका बिल, इंटरनेट जो यूज करते हैं उसका है, कोरियर चार्ज है, और बहुत सारे जो छोटे छोटे चार्जेज होते हैं जो आप यूज करते हैं कंपनी के लिए स्पेशली, उन सारे खर्चों को कंपनी रिम्बर्समेंट करती है और उसको हम बोलते हैं एक्सपेंस, मंथली एक्सपेंस। ये भी एवरी मंथ फ्रेंड आता है। जितना भी आप एक्सपेंस क्लेम करते हैं, कंपनी के जो भी नॉर्म्स होते हैं, अलग अलग कंपनी के अलग अलग नॉर्म्स होते हैं, तो उसके हिसाब से आपको एक्सपेंसेस मिलते हैं और उस एक्सपेंस को आप बना के क्लेम करते हैं। कुछ कंपनियों में मैनुअल है जिसमें बना के देना पड़ता है, कुछ कंपनीज में ऑनलाइन होता है, जब आप रिपोर्टिंग करते हैं तो ऑटोमेटिकली वहीं पे आपका एक्सपेंस सबमिट हो जाता है और Salary के साथ आ जाता है, या कई बार Salary से थोड़ा दिन पहले या Salary से थोड़े दिन बाद कंपनी जो भी सिस्टम रहता है उसके हिसाब से आपको पैसा मिल जाता है। तो फ्रेंड ये होगा सेकंड टाइप की अर्निंग। इसको अर्निंग कह सकते हैं क्योंकि इसमें जो एक्सपेंस मिलता है फ्रेंड्स उसमें हम पूरा पैसा खर्च नहीं करते। कंपनी जो एक्सपेंस देती है उसमें काफ़ी हद तक हम बचा भी लेते हैं। खाने पीने के बलों घर से खा के जा रहे हैं तो उसका पैसा सेविंग होता है, इस तरह बहुत सारे एक्सपेंसेस हम बचा भी लेते हैं। तो ये सेकंड टाइप की अर्निंग है। थर्ड टाइप की जो अर्निंग होती है वो होता है इंसेंटिव। जी हाँ फ्रेंड, फार्मा के अंदर बहुत ही अच्छा इंसेंटिव सिस्टम होता है। अगर आप कंटिन्यूअस टारगेट अचीव कर रहे हैं, means month wise target achieve कर रहे हैं, उसके अगेंस्ट आपको इंसेंटिव मिलता है। इंसेंटिव आप खुद कैलकुलेट कर सकते हैं। इंसेंटिव में भी आपको दो तीन टाइप के इंसेंटिव होते हैं। मीन्स मंथली इंसेंटिव भी आपको मिलेगा, प्लस मंथली इंसेंटिव के साथ में आपको प्रोडक्ट वाइज भी इंसेंटिव मिलता है, प्रोडक्ट वाइज के साथ में आपको क्वार्टरली इंसेंटिव मिलता है, हाफ ईयरली मिलता है, एनुअल इंसेंटिव मिलता है फ्रेंड्स। तो अगर आप टारगेट मंथली अचीव करते हैं तो आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलने वाले हैं, आपको सारा इंसेंटिव मिलेगा। और अगर प्रोडक्ट वाइज टारगेट आप अचीव करते हैं तो आपको मंथली इंसेंटिव के साथ साथ मीन्स टोटल वॉल्यूम के इंसेंटिव के साथ प्रोडक्ट वाइज भी इंसेंटिव आपको मिलता है। ये जनरली कई बार मंथली भी आता है, कई बार क्वार्टरली भी आता है, कई बार हाफ ईयरली आता है। ये कंपनी टू कंपनी वेरी करता है। कुछ कंपनी क्वार्टर के हिसाब से देती हैं, कुछ कंपनी मंथ के हिसाब से देती है, कंपनी टू कंपनी वेरी करता है। अगर बट आता है ये भी पैसा है आपके पास में। तो ये थर्ड सोर्स हो गया आपके इनकम। फ्रेंड्स, इसके बाद हम बात करें फोर्थ सिस्टम का जिससे आपको अर्निंग होती है फार्मा के अंदर। फोर्थ जो पॉइंट है वो है इंसेंटिव सिस्टम। मीन्स थर्ड वाला भी इंसेंटिव था, बट फोर्थ वाला भी इंसेंटिव होता है। इस फोर्थ वाले इंसेंटिव में क्या होता है, आपको पैसा नहीं मिलता है। इसमें कुछ गिफ्ट वाउचर, गिफ्ट वाउचर मिलते हैं, कभी-कभी कोई शर्ट का कपड़ा मिल गया या कोई गिफ्ट मिल गया, या मतलब इस टाइप की बहुत डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें होती हैं। मीन्स आपका प्रोडक्ट में मान लो किसी कोई न्यू लॉन्च प्रोडक्ट है, उसके ऊपर रख दिया जाता है कि पर्टिकुलर आप टारगेट अचीव करेंगे तो आपको कोई बुफर सेट मिल जाएगा, कभी कोई फ़ोन मिल जाएगा, कभी कोई गाड़ी मिल जाएगी, कभी कोई कपड़े का सेट मिल जाएगा, या मतलब कभी फ्रिज मिल जाएगा, कभी कूलर मिल जाएगा, इस टाइप की, कभी एसी मिल जाएगा। मतलब डिफरेंट डिफरेंट कंपनी में इस टाइप की चीज़ें भी रखी जाती हैं कि आप इतना अचीव करोगे या इस प्रोडक्ट का पर्टिकुलर टारगेट अचीव करोगे तो आपको इंसेंटिव के अलावा ये प्रोडक्ट का आपको स्पेशल गिफ्ट और मिलेगा। तो ये फ्रेंड फोर्थ टाइप का आपका इनकम होता है। देखिए पैसा तो नहीं मिलता, बट आपको कोई गिफ्ट मिलेगा तो आप घर में यूज करेंगे। अगर वो आप मार्केट में परचेज करने जाओगे कहीं ना कहीं अपने मनी को स्पेंड करेंगे ना, तो यहाँ पे भी आपको इस टाइप की चीज़ें मिलती हैं। इसके बाद का बात करते हैं फ्रेंड्स फिफ्थ फिफ्थ टाइप की इनकम की, पांचवें टाइप का जो इनकम है, ये ऐसे सभी कंपनियों में नहीं है, बट आजकल मोस्ट ऑफ द कंपनी में हो गया है कि अगर आप एनुअल टारगेट 110% करते हैं तो कंपनी आपको फॉरेन ट्रिप के लिए ऑफर करती है। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर अच्छी कंपनी में आप काम कर रहे हैं तो मोस्ट ऑफ द कंपनी में फॉरेन ट्रिप मिलता है, जहां पे आप फॉरेन ट्रिप जा सकते हैं कंपनी के पैसे से। मीन्स इंटरनेशनल लोकेशन पे कंपनी का पूरा अरेंजमेंट होता है, 5 स्टार होटल के अंदर आपका स्टे होता है, घूमना टहलना, कई बार उसमें बॉलीवुड स्टार्स भी आते हैं तो उनके साथ भी आप इंटरेक्ट कर सकते हैं बॉलीवुड स्टार के साथ में। तो काफ़ी अच्छा प्रोग्राम होता है, बहुत ही बढ़िया प्रोग्राम होता है, गाला डिनर वगैरह भी होता है, तो उसको भी आप इंजॉय कर सकते हैं। बट हाँ, टारगेट अचीव करने के बाद, जो लोग टारगेट अचीव नहीं करते हैं उनके लिए कुछ नहीं है। तो टारगेट अचीव करने के बाद ये पांचवें टाइप का इंसेंटिव भी आप, आप अर्न कर सकते हैं। एंड छठे टाइप की अगर अर्निंग की मैं बात करूं तो वो है फ्रेंड आपका प्रमोशन एंड Salary इंक्रीमेंट।
फ्रेंड, जब आप अच्छा परफॉर्म करते हैं, पूरे ईयर अगर आप अच्छा परफॉर्म करते हैं, तो बहुत सारे लोग उसको नहीं बताते हैं, मैं आपको बताता हूँ कि अगर अच्छा परफॉर्म करते हैं आपको एक बहुत ही अच्छी जो है इंक्रीमेंट मिलता है नेक्स्ट ईयर के लिए। वो भी एक प्रकार से आपका इनकम ही है। अगर नेक्स्ट ईयर जाएंगे आप अच्छी हाइक मिलेगी Salary के अंदर, आपको अच्छा इंक्रीमेंट मिलेगा, वो भी तो आपके इंक्रीमेंट का सोर्स हुआ ना, तो उसको भी हम पैसे में काउंट करते हैं, वो भी आपका रेवेन्यू को इंक्रीज करता है। तो मीन्स लगातार अगर आप परफॉर्म करते हैं, टारगेट अचीव करते हैं, तो बहुत सारे तरीकों से पैसा कमा सकते हैं। और पैसा कमाने का फ्रेंड्स सिर्फ सिर्फ एक ही तरीका है फार्मा के अंदर, वो है रेगुलर वर्क और सिंसियर वर्क, रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ वर्क, जिसके थ्रू आप बहुत सारा पैसा अर्न कर सकते हैं। अदरवाइज़ क्या आप PharmaCompany की कमियां निकालते रहेंगे, इस प्रोफेशन को बहुत सारी गालियां आप देते रहेंगे और कोसते रहेंगे इस प्रोफेशन को, और आपके हाथ में कुछ नहीं आएगा, और दूसरे लोग यहीं पे कमा के अपना घर बना लेंगे और अपने आप को बहुत ऊपर लेके चले जाते हैं इसी प्रोफेशन के लोग, और कुछ लोग यहीं पर सुनाते रह जाते हैं, उनकी लाइफ यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स, ये Salary के लिए मैं थोड़ा सा डिस्कस करना चाह रहा था। बहुत सारे लोगों को जिज्ञासा होती है फार्मा प्रोफेशन के प्रोफेशन में आने से पहले जो है, तो उसको मैं सोचा क्लियर कर देता हूँ। Salary स्टार्टिंग में यहाँ बता देता हूँ, Salary के स्टार्टिंग कंपनी टू कंपनी भी वेरी करती है। यहाँ मैं कंपनी को तीन पार्ट में डिवाइड कर दूंगा, ए बी सी कैटेगरी में। ए कैटेगरी में टॉप लेवल की कंपनी को रखूँगा। टॉप लेवल जो कंपनी की स्टार्टिंग होती है बड़े आराम से, मैं Salary की बात कर रहा हूँ, एक्सपेंसेस और अलाउंसेज की बात नहीं कर रहा हूँ। कंपनी अच्छी होगी तो आपको अलाउंसेज भी मिलेगा अच्छा, इंसेंटिव भी अच्छा मिलेगा। तो जो स्टार्टिंग Salary होती है वो पंद्रह से बीस हज़ार आपको स्टार्टिंग पर मंथ मिल जाता है एक अच्छी कंपनी के अंदर, अगर आप क्वालिफाई करके ज्वाइन करते हैं। प्लस आपके बहुत अच्छे अलाउंसेज मिलते हैं, दस से बारह हज़ार पंद्रह हज़ार आपका अलाउंसेज भी मंथ का बन जाता है। बीस हज़ार भी स्टार्टिंग हो सकती है। जो एक कैटेगरी कंपनी है जो टॉप लेवल की है, अगर सन फार्मा की बात करें, ल्यूपिन की बात करें, डॉक्टर रेड्डी की बात करें, एबॉट हेल्थ केयर की बात करें, या और भी बहुत सारी एम एन सीज हैं, यू सी बी की हम बात करें, लॉरिनन की बात करें, मतलब बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो टोरन फार्मा की बात कर लें हम, तो बहुत सारी जो बड़ी कंपनीज है, अच्छी कंपनीज है, वहाँ पर आपको पंद्रह से बीस हज़ार स्टार्टिंग प्लस इंसेंटिव प्लस जो भाई मैंने और अर्निंग आपको बताई वो सारी चीज़ें आपको मिलती हैं इन सभी कंपनी के अंदर। जितने भी कंपनी का मैंने नाम लिया इस सभी के अंदर वो सारे बेनिफिट्स मिलते हैं जो मैंने आपको बताया। सेकंड लेवल कंपनी आती है बी कैटेगरी कंपनी, जो हमारे इंडियन हाउस होते हैं। मिडिल कंपनी की हम बात करें, जैसे सपोज करें एल्केम की हम बात कर लें, मिडिल कंपनी में आती है, मिडिल की बात कर लें मिडिल में आती है, माइक्रो की बात कर लें आती है मिडिल में, एंड अरिस्टो की बात कर लें मिडिल में आती है, यूएसपी की बात कर लें मिडिल कंपनी में आती है। बहुत सारी मिडिल रेंज की कंपनियां जहां स्टार्टिंग आपको बारह हज़ार से सत्रह अठारह अठारह हज़ार के आसपास स्टार्टिंग मंथली Salary मिल जाती है। मंथली Salary के अलावा आपको expenses, incentive and foreign trip जो मैंने बताया वो सब भी रहता है। जैसे मैंने सिस्टम पहले बताया वैसे वो भी इन कंपनीज में भी मिलता है। मिडिल कंपनीज भी अच्छा खासा फॉरेन ट्रिप के लिए ऑफर करती हैं और सारी फैसिलिटीज़ देते हैं। अब इसके बाद अगर हम थर्ड कैटेगरी की बात करें, सी सी ग्रेड की कंपनी की बात करें, इसमें कुछ छोटे लेवल की कंपनी आते हैं, तो उनकी जो स्टार्टिंग पैकेज है उनका दस हज़ार से लेके ऐसे करीब एक ग्यारह बारह हज़ार या तेरह हज़ार के आसपास मैक्सिमम टू मैक्सिमम आ, मिलता है पैकेज। जैसे डी आर जोन्स है, एलान फार्मा है, तो ये सब जो मिडिल लेवल की छोटी कंपनी है जहाँ पे आपको इजीली जो दस से बारह हज़ार तेरह हज़ार के आसपास स्टार्टिंग मिल जाता है। इसके अलावा आपके एक्सपेंसेस होते हैं, फिर इंसेंटिव होता है। इसमें ज़्यादातर फॉरेन ट्रिप नहीं होता है इन कंपनीज़ के अंदर, बट यह है कि यहाँ पे आप ज़्यादा सेल करके इंसेंटिव सिस्टम ये लोग ज़्यादा अच्छा रखते हैं जैसे ताकि आप मैक्सिमम अर्निंग कर सकें। ये छोटे कंपनी में फ्रेंड्स ज़्यादातर कोशिश यही रहती है कंपनी की आप जितना ज़्यादा सेल करेंगे उतना ज़्यादा इंसेंटिव कमाएंगे। ये लोग Salary ज़्यादा नहीं देते हैं बट इंसेंटिव सिस्टम काफ़ी अच्छा रखते हैं। तो ये रहा ब्रीफ Salary स्ट्रक्चर के बारे में। तो जो लोग नए आना चाहते हैं, जिनको बहुत ज़्यादा जिज्ञासा है, तो उनके लिए ये वीडियो है। इस तरह की Salary मिलती है फार्मा के अंदर, और हाँ जितनी भी Salary मिलती है वो बिल्कुल टाइम पे आता है फ्रेंड। तो फ्रेंड यह था स्ट्रक्चर Salary का, कौन कौन सी इनकम आपको मिलती है फार्मा के अंदर। तो आप समझ ही गए होंगे लगभग लगभग। अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आती तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं, या आपके मन में कोई और सवाल है फार्मा के रिगार्डिंग, Medical Representative के रिगार्डिंग, तो आप कमेंट में मुझसे कमेंट करके पूछ कर, पूछ सकते हैं। मैं रिप्लाई से मोस्ट कोशिश करता हूँ सभी के रिप्लाई दे दूँ। तो आपको वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करिए। एंड जो लोग नए आने वाले हैं, जिनके मन में जिज्ञासा है, आप अगर कॉलेज स्टूडेंट्स हैं तो अपने स्टूडेंट्स में इसको शेयर करिए, कॉलेज में शेयर करिए। जो फार्मा के लोग हैं या बीएससी के लोग हैं, जिनको इनकी ज़रूरत है, इस टाइप की वीडियो की ज़रूरत है, उनमें आप स्प्रेड करिए वीडियो को, ताकि उन तक भी इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।